प्यासे कौवे की कहानी। एक बार की बात है कि जंगल में एक कौवा रहता था। एक दिन उसे बड़ी जोर से प्यास लगी। वह पानी की तलाश में इधर उधर भटकने लगा। तेज गर्मी और निरंतर उड़ते रहने से उसकी प्यास और भी बढ़ने लगी। वह सोचने लगा, अगर मुझे जल्दी ही पानी नहीं मिला तो मेरी मौत निश्चित है। वह यह सोच ही रहा था कि तभी उसे दूर पानी का एक घड़ा नजर आया। वह तुरंत वहां पहुंचा और घड़े में झांकने लगा। उसमें पानी तो था, लेकिन पानी इतना नीचे था कि वहां तक उसकी चोंच पहुंच नहीं सकती थी। उसने हर प्रकार से पानी पीने की कोशिश की, पर सफल नहीं हुआ। कौवा बेचैन हो उठा। वह निराश होकर वहां से जाना चाहता था कि तभी उसकी नजर घड़े से कुछ ही दूर पर मकान बनाने के लिए पड़े हुए कंकड़ पत्थरों पर गई। पत्थरों को देखते ही उसके दिमाग में एक विचार कौंधा। वह कंकड़ों के पास गया और अपनी चोंच में कंकड़ ला लाकर घड़े में डालने लगा। कुछ ही देर में उसकी मेहनत रंग लाई और घड़े के पानी का स्तर ऊपर तक पहुंच गया। कौवे ने जी भरकर पानी पिया। उसकी प्यास मिट गई। अब वह खुद को तरोताजा महसूस करने लगा। कुछ देर उसने वहीं आराम किया और फिर भोजन की तलाश में वहां से उड़ गया। शिक्षा। शिक्षा इस कहानी से ये मिलती है कि हमें मुसीबत के समय दिमाग से काम लेना चाहिए। युक्ति द्वारा असंभव कार्य को भी संभव बनाया जा सकता है। जहां चाहा वहां रहा।